स्टेटू, जिया दोस्तों ये चौथा दिन है स्टेटू का मैं तीनों दिनों के एक भी प्रेडिक्शन मुझे लगता नहीं है, सही हुए हूंगे लेकिन आज चौथे इनका प्रेडिक्शन जो मैं देने वाला हूँ, वो बहुत ही इंटर्स्चिंग होने वाला है तीसे दिन मैंने ज़रूर इसका प्रेडिक्शन दिया था 43 स 44 करोड में भी शायद वो सही हो जाए बट चिल अगर वो सही भी नहीं होता है तो भी मुझे इस लगता है कि चोथे दिन का जो प्रेडिक्शन है वो सबसे खतरनाख होने वाला है मेरा क्योंकि तीसे दिन का हज़रे फिल्म ने 40 करोड के उपर ही कमाई की और अगर हम 41 करोड बेस क्लेशन पकड़े स्ती टू का तीसे दिन का तो फिल्म को टोटल होता हुआ नज़र आता है तीन दिन के बाद 141.10 करोड 141 करोड 10 लाग अब फोर्थ डे है आज का प्रडिक्शन मेरा जौन लेवा होने वाला है क्योंकि कल मंडे है और मंडे को भी रक्ष्ण बंदन के छुटिया होगी यानि कि आज लोग एकदम खुल कर फिल्म देखेंगे और नाइट शोउस को भी लोग पागल पन की तरह देखेंगे क्योंकि उनको पता है कि कल छुटी है उसका पूरा फायदा आज फिल्म को मिलने वाला और कल तो मिलेगा ही मिलेगा आज तो मिलना ही ही मिलना है और आज मेरा प्रेडिक्शन जो है 56 से 58 क्रोड है जो आज आप में सही सुना 56 क्रोड से 58 क्रोड के आसपार क्योंकि पहले दिन फिल्म में 55.40 क्रोड की कमाई करी ली थी इंडिपेंडेंस ये के दिन तो मुझे नहीं लगता है कि उससे कम होगी उसके उपर ही होगी शायद 60 क्रोड भी आउटसेट चांसे की टेच कर ले ये मेरी फिलिंस कहरी क्योंकि अगर मैं पिछले गहंटी की बात करू जिसे की 10 से 11 बजे के आसपास तक की फिलार बात करू तो 47 के की कट हर गहंटे भी कर रहे है स्थी टूकर यानि की पागलों की तदा इस फिल्म को लोग पसंद करें आप सोचेंगे फिल्बी इतना क्लेक्शन कैसे होगा तो मैं आपको बता दू जो चीजे लोगों शायद नहीं कहीं हो कि साउथ मार्केट जिसे की बैंगलूरू हो जै को पसंद किया गया था हला कि साउथ डिरेक्टर की थी और इसलिए उसे इतना ज्यादा प्यार मिल लेकिन यह पहरी प्रॉपर फिल्म होगी हिंदी फिल्म जिसे साउथ में इतना प्यार मिल रहा तो यही रिजन इतना बढ़िया क्लेक्शन हो रहा है और 56 से 58 कोड़ अगर को जरू सब्सक्राइब करेगा